वेल्कम टू मैई चैनल दुलहन व्यूटी पालर इस वीडियो में आज मैं आपको ब्राइडल मेकप के समान के बारे में बताऊंगी जिन लड़कियों के साधी होनी वाली है या जिने मेकप के बारे में नहीं पता यह वीडियो उन लड़कियों के लिए है सबसे पहले फेस के कलिंजिंग, टोनिंग और उसके बाद मोस्चराइजर होता है उसके बाद हम प्राइमर यूज करते हैं फिर फाउंडेशन यूज करते हैं और कलर कॉंट्यूर, कॉंसीलर, फेस पाउडर, आई सैडो, आई लाइनर, मस्कारा, काजल, लिप्स्टिक वगएरा वगएरा बहुत से ऐसी चीज़े होती हैं जो हम ब्राइडल मेकप के लिए यूज करते हैं उसके लिए हमें बहुत से प्रोडक्स बजार में मिलते हैं सबसे पहले हम क्लिंजिंग करते हैं मेरे पास यह आयूर का है क्लिंजिंग मिल्क फेस के क्लिंग करने के बाद हम टोनिंग करेंगे यह मेरे पास आयूर वेदा का टोनर है, रोज टोनर फिर मॉस्टराइजर होता है फिर मॉस्टराइजर करने के बाद हम प्राइमर यूज़ करेंगे प्राइमर के बेनिफिट्स ये हैं कि जो ये प्रोड़क्ट्स के कैमिकल वगएरा हो हमारी स्किन के अंदर नहीं जा पाते जैसे कि ये ट्रेम लेकमे का है और ये लखमे का को झाला मेंके हो में और ये शेर आइशेड़ है ये एन वाई एन की है ये आई सेड़ो कीटा है ये और ये ये डव का फेस पाउडर है ये ओले का फेस पाउडर है और ये शिर आई सेड़ो है ये और ये लाक्मे का फेस पाउडर है ये लाक्मे का और ये कलर कॉंट्यूर है कुछ दे कि इसमें 12 तो है अलग अलग ऐसे चाहीब है और चाहीब है उसके बादव धाद रहे के लिए देखते हैं हमारे पास पींस है यह ऑज्egenती पीं में ह मेंने में जोड़ा में है बोप में हिसरी के लिए ले हैं यूज करते हैं यह मेकप के लिए है यह कर्लिंग मसीन है यह और यह प्रैसिंग मसीन है यह नौवा की है यह दोनो देखे यह अलग अलग कलर की नेल पेंट है मेरे पास और यह लिप्स्टिक अलग अलग कलर की अलग अलग यह एडियास की है यह तो आपने देखा कि ब्राइडल मेक अप के लिए हमें क्या क्या समान चाहिए और कितना कितना लेना होता है ठीक है अगली वीडियो में मैं आपको ब्राइडल तियार करके दिखाऊंगी इस समान को कैसे यूज़ करते हैं और कितना कितना यूज़ करते हैं वो सार टोटली मैं करके आपको वीडियो बनाके दिखाऊंगी नमस्कार